तो हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सबका बहुत बहुत वेलकम करती हूँ।
तो जैसा कि आप लोगों ने बोला था कि रेडीमेड प्रीमिक्स के साथ बतलाइए रेड वेलवेट स्पॉन्ज कैसे बनाएंगे।
तो आज की वीडियो उसी पर है कि हम लोग रेडीमेड प्रीमिक्स के साथ कैसे रेड वेलवेट केक बनाएंगे।
स्पॉन्ज बनाने के साथ साथ हम लोग ये ग्लास केक भी आज बनाना सीखेंगे। जी हाँ, रेड वेलवेट ग्लास केक। अगर आप घर में केक बनाने का शौक़ रखते हैं तो बेकरी वाला केक आप घर पे ही रेडी कर सकते हैं। बेकरी बिजनेस के लिए तो खैर बहुत ही फ़ायदेमंद ये वीडियो है।
तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और अपने सुझाव इसी तरह से आप मुझे देते रहिए।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर रेडीमेड प्रीमिक्स के साथ आज बनाने जा रहे हैं। तो यहाँ प्रिस्टीन वाला मैं यूज़ करने जा रही हूँ वैनिला प्रीमिक्स। इसकी जानकारी वीडियो मैंने जानकारी की वीडियो पहले बनाई है, जाकर के ज़रूर देखिए। तो आज इसी प्रिस्टीन वैनिला प्रीमिक्स के साथ हम लोग बनाएंगे रेड वेलवेट केक। तो कैसे बनाएंगे चलिए देखते हैं। दोस्तों, सबसे पहले एक पाँच इंच का टिन ले रहे हैं और उसमें हम लोग ऐसे तेल लगा करके इसमें पाँच मिनट पेपर बिछा लेंगे और इस टिन को हम लोग पहले रेडी कर लेंगे। देखिए, कट कट किया हुआ मेरे पास पाँच मिनट पेपर बचा हुआ था, उसी को मैं लगा दे रही हूँ। तो ऐसा बचा हुआ रहता है तो आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि गोल शेप में ही काटें और लगाएं। देखिए, यहाँ पर छोटा-छोटा कट पीस था, दो लगा दिया मैंने। और अब हम लोग ले रहे हैं ये प्रेमिक्स। तो प्रेमिक्स एक कप में यहाँ ले रही हूँ। अगर आप ग्राम में पूछें तो ये भर कर के कम से कम 145 ग्राम मेरा हो जाता है इस कप में। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं डाल रही हूँ इसे एक बोल में। अच्छा चलिए, अब हम लोग डाल रहे हैं यहाँ पर कोको पाउडर, विकफील्ड का मेरे पास है देखिए। और एक बड़ा चम्मच यहाँ पर हम लोग डालेंगे ये कोको पाउडर को, छान करके ले लेंगे। कई बार क्या होता है कि हम लोग नया भी लेकर के आते हैं डब्बा, तो भी उसमें ना ऐसे देखिए जैसे गुठली गुठली टाइप का रहता है, देख सकते हैं आप। तो कोको पाउडर में अक्सर ऐसे हो जाता है, ये ख़राब नहीं हुआ है, बस ऐसे ही रखने से ही हो जाता है। इसको चम्मच से हम लोग इस तरह से छान लेंगे। और एक चम्मच कोको पाउडर डालने के बाद हम लोग पानी डाल रहे हैं। पानी एक बार में बहुत सारा नहीं डालना है। हाथों से विस्क करने के लिए कुछ इस तरह से आप कर सकते हैं इसकी मदद से, जिससे हम लोग अक्सर करते हैं। और अगर आपके पास ऐसा बीटर है तो बहुत ही अच्छा है, आपको हाथों से मशक्क़त करना नहीं है, बस इसी से हो जाएगा। इसकी वीडियो मैंने पहले डाली है। मेरे, मेरा ये बीटर 400 वाट का है, इसकी पूरी जानकारी दी है। अगर आप भी लेना चाहते हैं तो परचेज़ कर सकते हैं। इसको मैंने ऑनलाइन ही मंगाया था। देखिए, थोड़ा सा पानी मैंने फिर से डाला है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम लोग बैटर बनाएंगे, एक बार में ज़्यादा नहीं, जितना लगेगा उतना ही बैटर हमें बना, पानी हमें डालना है। देखिए फ्रेंड्स, अभी इसको स्लो स्पीड में हम लोग मिक्स कर रहे हैं और थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे। जब तक हमें ऐसा नहीं लगेगा कि अब पानी बिल्कुल परफेक्ट है, तब तक हम लोग डालेंगे। देखिए, थोड़ा सा साइड से सूखा हुआ पाउडर को थोड़ा सा हम लोग ऐसे बीच में कर लेना, चाहे तो आप स्पैचुला से कर लीजिए। और इसको देखिए, अभी हम लोग मीडियम स्पीड में मिक्स कर रहे हैं।
तो फ्रेंड्स, इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी मैंने डाल दिया और मुझे नहीं लगता कि और पानी डालने का ज़रूरत है, बस इतना पानी काफ़ी है और नहीं डालेंगे। पेपिलॉन का जो फूड कलर होता है, जेल फूड कलर केक के लिए अक्सर इस्तेमाल किया जाता है, इसको मैं कुछ ड्रॉप्स यहाँ डाल रही हूँ। Red food colour, super red colour है ये, और इसको हम लोग अभी फिर मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हम लोग कम से कम ढाई मिनट तक मिक्स कर चुके हैं अपने प्रेमिक्स को हाई स्पीड में। एक मिनट के बाद मैंने हाई स्पीड कर दिया था और हाई स्पीड में मैंने मिक्स किया था। देखिए कम से कम ढाई मिनट मिक्स हो गया है। थोड़ा सा कलर और डाल रहे हैं, जब तक कि हमारा रेड कलर अच्छा से नहीं आ जाता हम लोग डाल रहे हैं, और ज़्यादा नहीं, कुछ ड्रॉप्स और डाला तो बहुत सुंदर सा कलर आ गया, देखिए दिख सकते हैं। और इस तरह से हम लोग तीन मिनट अच्छे से ना प्रेमिक्स को पानी डाल के फेंट लिए हैं। अब हम लोग इसमें डाल रहे हैं एक छोटी चम्मच रिफाइंड तेल। इस तेल में कोई भी ऐसा फ्लेवर नहीं है। और एक मिनट और हम लोग मिला लेते हैं स्लो स्पीड में। तो कम से कम ढाई से तीन मिनट आप मीडियम टू हाई स्पीड में मिला लीजिएगा पानी डाल के, और उसके बाद एक मिनट धीरे धीरे मिला लीजिएगा तेल डाल करके, बस एक छोटी चम्मच तेल। और ये देखिए रिबन के जैसा हमारा ये जो प्रेमिक्स का बैटर है बन गया है। तो बस ठीक है फ्रेंड्स, अब हम लोग को इसको और पानी नहीं डालना है, नहीं मिलाना है, और इसको डाल देते हैं अपने केक टिन में। यहाँ देखिए बैटर को हम लोग केक टिन में डाल रहे हैं। बहुत लोगों को शिकायत होती है कि हमसे बन ही नहीं पाता है, तो मेरे वीडियो में बहुत से लोगों का कमेंट है कि बन ही नहीं पाता है। तो फ्रेंड्स आप फॉलो करिए स्टेप बाय स्टेप, और एक दो बार में अगर फेल भी हो जाता है तो भी मत छोड़िए, आप करते रहिए, आपका भी स्पॉन्ज ज़रूर बनेगा, ज़रूर बना पाएंगे आप भी। अब चलिए इसको हम लोग बेक करेंगे। बराबर कर लिया है और बेक करने के लिए अगर आप इसे ओवन में बेक करना चाहते हैं तो आप इसे 170 डिग्री सेल्सियस पे 30 से 35 मिनट बेक करिए। लेकिन यहाँ चूल्हे पे सिखा रही हूँ, इसलिए एक कढ़ाई ले लिया है, भारी एल्युमिनियम की कढ़ाई, उसमें एक वायर रैक रख दिया है और अपना केक मोल्ड रख दिया है। फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोग केक मोल्ड रखने के लिए कढ़ाई का जो इस्तेमाल कर रहे हैं, आप यहाँ दूसरा बर्तन भी कोई ले सकते हैं, कोई भी भारी बर्तन। यहाँ पर देखिए एक प्लेट ले रहे हैं, तो प्लेट अच्छे से कवर करें कढ़ाई को और ऊपर भी थोड़ा सा जगह मिले केक को फूलने के लिए, अगर फूला तो ऊपर में चिपकेगा नहीं। देखिए इस तरह से अब हम लोग इसको चूल्हे पे चढ़ाएंगे। तो ये बड़ा वाला बर्नर मैं यूज़ करने जा रही हूँ इसको बनाने के लिए। हम लोग कढ़ाई को चढ़ाने के बाद एक से डेढ़ मिनट इसको मीडियम फ्लेम पे रखेंगे। एक से डेढ़ मिनट मीडियम फ्लेम पे रखने के बाद उसको हम लोग स्लो कर देंगे। एक से डेढ़ मिनट बाद स्लो कर दीजिए और उसके बाद आधा घंटा तक बेक होने दीजिए इसको, धीमे धीमे फ्लेम खोलेंगे। ऐसे भी जब भी आप केक बेक करते हैं तो जब आप इतना अमाउंट का केक बना रहे हैं, एक कप का, जैसे आज मैंने बनाया 145 ग्राम का जितना लगभग आप बना रहे हैं, तो आप ना आधा घंटा के बाद ही खोलिएगा, जिससे कि आपका केक धंसने का नहीं रहेगा चांसेस। यहाँ आप देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा केक बेक हुआ है। जब हम लोग ऐसे प्रेस कर रहे हैं ना तो ये ऊपर आ रहा है और अपना शेप को होल्ड कर ले रहा है। तो इसी यही पहचान है कि आपका केक ना परफेक्टली अंदर से भी बेक हुआ है। अगर अंदर कच्चा होता तो अभी दबाने से दब जाता। फ्रेंड्स, आप चाहें तो पिक डाल के भी देख सकते हैं। इसको ठंडा कर लिया है और देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। ऊपर से भी आप देख सकते हैं, ऐसा नहीं है कि ऊपर से कड़ा हो गया, ऊपर से देखिए कितना सॉफ्ट है। देखिए बहुत ही आसानी से निकल जा रहा है ये। इस तरह से हल्का हल्का चाकू से करिएगा और बहुत आसानी से देखिए निकल आता है। देख सकते हैं कितना परफेक्टली सॉफ्टनेस, देखिए साइड में, ऊपर में, हर जगह से सॉफ्ट है और बहुत ही परफेक्टली बेक हुआ है। ऊपर से तो अच्छा लग रहा है, काट के भी देख लेते हैं। देखिए आपको मैं काट के भी दिखा दे रही हूँ। कभी-कभी मैंने देखा है कमेंट में कुछ लोग शिकायत भी करते हैं कि आप केक काट के नहीं दिखलाती हैं क्या, कि हमारा नहीं बनता है, हमारा चूरा हो जाता है, ऐसा हो जाता है, बहुत सारा बात होता है। लेकिन देखिए आज मैं काट के, अभी मैं काट के दिखा रही हूँ आपको। और ऐसा नहीं है कि जिसमें कमेंट आया उसमें मैंने काट के नहीं दिखाया, मैंने उसमें भी काट करके दिखलाया है केक को। तो फ्रेंड्स देखिए कितना अच्छा जाली आया है और कितना चूरा निकल रहा है वो भी आप देख सकते हैं। मैंने एक बार काटा और कितना चूरा निकला, अभी दूसरी बार भी काट रहे हैं देखिए। तो फ्रेंड्स ऐसा देखिए, ज़्यादा अगर पानी डाल देते हैं ना केक बैटर बनाते समय तो भी आपका चूरा निकलता है, बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं डालना होता। और केक जब ड्राई हो जाता है ना आपका, बहुत ज़्यादा देर बेक हो गया मान लीजिए, तो ओवर बेक हो जाता है जब, तब भी आपका चूरा निकलता है, ये भी एक कारण होता है। तो देखिए कितना चूरा निकला, थोड़ा बहुत तो निकलेगा, उतना तो निकलेगा ही फ्रेंड्स। देख सकते हैं जाली कितनी अच्छी आई है, बहुत अच्छी जाली आई है। यही चूरा जो है थोड़ा बहुत निकला है, इसको हटा लेते हैं। तो आपका बैटर का कंसिस्टेंसी सही होना चाहिए। दूसरी बात कि आपका बेकिंग का समय भी सही होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ओवर बेक नहीं कर देना है, वरना ड्राई होकर भी टूटने लगता है। अभी देखिए हम लोग स्पॉन्ज में से एक टुकड़ा निकाले हैं और इसको यहाँ पर ना हम लोग तोड़ लेंगे। छोटा-छोटा तोड़ने के बाद इसको हम लोग अभी कढ़ाई में डालेंगे। देखिए चूल्हा जला दिया है, कढ़ाई में डाल दिया है और अभी ऐसे ही ड्राई इसको हम लोग रोस्ट करते रहेंगे थोड़ी देर के लिए। और ना इसको जला नहीं देना, आप इस बात का ध्यान रखिएगा। धीमे धीमे फ्लेम में करते रहिए और जैसे सूखना स्टार्ट हो जाएगा इसका मॉइस्चर, और देखिएगा आगे जब सूखने लगेगा तो वो पता चलने लगे। देखिए अभी अलग होने लग गया है सूख सूख के, तो देखिए और भी अलग हो गया है और ये लगभग हमारा अभी हो गया है। ज़्यादा करने से क्या होगा, जल जाएगा। तो फ्रेंड्स जब हो जाए इसको किसी प्लेट में निकाल के ठंडा करिए। ठंडा करने के बाद इसे मिक्सिंग वाले मिक्सर जार में डाल करके इसको अच्छे से ग्राइंड करके एक पाउडर तैयार कर लेंगे इसका। देखिए कितना अच्छा से हमारा पाउडर यहाँ रेडी हो गया है और ये काम आएगा हमारे ग्लास केक बनाने में। तो इसको किसी कटोरा में रख लीजिए अभी साइड में। इसका यूज़ केक बनाने के लिए भी होता है, सजाने के लिए red velvet cake को।
और फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोग ग्लास ले लिए हैं। देखिए तीन ग्लास में ही आज बनाएंगे। फ्रेंड्स ये रहा हमारे पास स्पॉन्ज, इसको मैंने छोटा-छोटा तोड़ लिया है। जो स्पॉन्ज हमने तैयार किया था उसको हम लोग छोटा-छोटा ऐसे तोड़ लेंगे ताकि ग्लास केक बनाने में आसानी होगा। और यहाँ पर हम लोग क्रीम को देखिए डाल रहे हैं पाइपिंग बैग में। कोई भी नोज़ल एक ले लेंगे, मैंने वन एम नोज़ल ले लिया है। व्हिपिंग क्रीम बनाने की रेसिपी मेरे चैनल पे जाके ज़रूर देखिएगा। और यहाँ पर पहले हम लोग यही तोड़ के जो हमने स्पॉन्ज रखा था उसको डालेंगे। Red velvet cake sponge हम लोग यहाँ डाल चुके हैं। तो एक लेयर स्पॉन्ज डालने के बाद अब हम लोग यहाँ क्रीम लगाएंगे एक लेयर। देखिए क्रीम कुछ इस तरह से लगा रहे हैं फ्रेंड्स। तो ये इस तरह से एक लेयर क्रीम का हो जाएगा और एक लेयर स्पॉन्ज का हो जाएगा। इस तरह से हम लोग ग्लास केक को रेडी करेंगे। तो इसके पहले भी मैंने चॉकलेट ग्लास केक बनाना बतलाया है, बटर स्कॉच भी बनाना बतलाया है, वो भी जाके ज़रूर देखिएगा। और फ्रेंड्स ये वाला केक ना आप घर के लिए भी शौक़ रखते हैं अगर केक बनाने का तो ज़रूर बनाइए। घर वाले भी बहुत पसंद करेंगे कि आप बिल्कुल ही जैसा केक बना पा रहे हैं। और साथ ही फ्रेश तो रहेगा ही, क्योंकि तुरंत तुरंत घर पे बना हुआ केक और मार्केट से लाया हुआ केक में बहुत अंतर होता है। तो दोस्तों जब से मैं केक बना रही हूँ तब से हम लोग कभी मार्केट से लेते ही नहीं है केक, इतना फ्रेश जब हम घर पे बना सकते हैं। देखिए एक लेयर फिर से क्रीम का और उसके बाद स्पॉन्ज रख रहे हैं। ये हम तीसरी बार स्पॉन्ज रख रहे हैं। तो उसके बाद अब एंड कर देंगे हम लोग क्रीम के साथ और हमारा ग्लास केक हो जाएगा रेडी। किसी भी ओकेज़न पर आप ये ग्लास केक बनाइए। और प्रेमिक्स की जानकारी चाहते हैं तो डिटेल में बहुत से प्रेमिक्स की जानकारी मेरे चैनल पर है, जाकर के ज़रूर देखिएगा, वो सब जानकारी बहुत हेल्पफुल है। देखिए यहाँ पर हमने क्रीम के साथ ऐसे वन एम नोज़ल का ही यहाँ फ्रेंड्स हमने इस्तेमाल किया। यहाँ पर देखिए हमने जो पाउडर बना के रखा था ना स्पॉन्ज का, उसको यहाँ छिड़क देंगे। तो वन एम नोज़ल के साथ ऊपर डिज़ाइन कर दिया है क्रीम से और ऐसे हम लोग छिड़क दे रहे हैं ये पाउडर। यही मतलब कि आप जो जब आप रेड वेलवेट केक बनाते हैं ना उसके ऊपर छिड़का जाता है, जिससे कि वो बहुत ही सुंदर वेलवेटी दिखलाई पड़ता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोग अभी दूसरा वाला भी तैयार कर लेंगे। तो सेम प्रोसेस करना है आपको। तीन लेयर में मैंने स्पॉन्ज इसमें भी लगाया था और एक एक लेयर क्रीम का कर दिया था और एंड में हमने डिज़ाइन कर दिया था, पहले वाले ग्लास केक में किया है। तो इस तरह से मैंने ना तीन ग्लास केक बनाया। आप चाहें तो ना इतना स्पॉन्ज जो है ना इससे चार भी बना सकते हैं। और यहाँ पर फिर से हम लोग वही अपना वेलवेटी वाला छिड़क देंगे जो हमने पाउडर तैयार किया है। इस तरह से हमने बनाया तीन ग्लास केक। बहुत ही टेस्टी लगता है रेड वेलवेट ये केक। अगर आप बेकरी का काम करते हैं ना तो इस तरह का केक आपके बिजनेस को बहुत फ़ायदा दे सकता है, क्योंकि अक्सर लोग केक खाना चाहते भी हैं तो बड़ा-बड़ा केक लेना नहीं चाहते। कभी-कभी छोटा ग्लास केक या कप केक पसंद किया जाता है। तो चैनल पर आकर और भी प्रेमिक्स और क्रीम और भी डिज़ाइनर केक्स की वीडियो ज़रूर देखिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.